Hello everyone, this is Jyoti Singh, Assistant Professor Botany, MLV Government College Bhilwara, BSc Part 1 Botany, Paper Second, Algae, Lichens and Bryophytes के सीक्वेंस में आज हम FUNARIA का वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन स्टडी करेंगे। पिछले वीडियो लेक्चर में हमने FUNARIA का हैबिटेट डिस्ट्रीब्यूशन और उसका प्लांट बॉडी और स्टेम और लीफ का टीएस का अध्ययन किया था। आज का हमारा टॉपिक है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन या कायिक जनन। FUNARIA में वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के ये मेथड्स जो हैं इस स्लाइड में आपको मेंशन किए गए हैं। फर्स्ट है फ्रेगमेंटेशन या विखंडन। नाम से ही आपको क्लियर हो रहा है कि विखंडन, विखंडन यानी कि अनेक कारणों से कई बार क्या होता है कि पादप का जो प्रथम प्राथमिक तंतु है, प्राइमरी प्रोटोनीमा है, वो अनेक छोटे बड़े खंडों में बट जाता है और प्रत्येक इस फ्रेगमेंट से नए प्राथमिक तंतु विकसित होकर नए पादप का निर्माण कर लेते हैं। कई बार ऐसा होता है कि थोड़े-थोड़े डिस्टेंस पर, विभिन्न अंतरालों पर कोशिकाओं के डेड होने से, कोशिकाओं के मृत होने से अंतर्वेशी विभाजन द्वारा कुछ स्थानों पर रंगहीन या कलरलेस कोशिकाएं बन जाती हैं, जिनको हम बोलते हैं पृथक्करण कोशिकाएं, और इसकी वजह से भी प्राथमिक तंतु में विखंडन का निर्माण देखा गया है। अब आपके लिए क्वेश्चन यहाँ पर रेज होता है कि ये प्राथमिक तंतु क्या चीज़ है। ठीक है, मैंने बोला प्राइमरी प्रोटोनीमा। प्राइमरी प्रोटोनीमा को हम हिंदी में बोलते हैं प्रथम प्राथमिक तंतु। ये जो FUNARIA है, एक बार शॉर्ट में आप समझिए, FUNARIA में बीजाणु के द्वारा नए पादप का निर्माण होता है। तो बीजाणु, आपने मार्केंशिया एंथोसेरोस में पढ़ा कि बीजाणु विभाजित होकर एक सेल, दो सेल, चार सेल, आठ सेल इस तरह से बनाता है थैलस। पर यहाँ पर बीजाणु एक बहुकोशिकीय और फिलामेंटस तंतुवत संरचना बनाता है, जिसको हम बोलते हैं प्रथम प्राथमिक तंतु। यानी कि बीजाणु से बनने वाली तंतुनुमा संरचना प्रथम प्राथमिक तंतु कहलाती है। क्लियर? तो बीजाणु से बन रहा है प्रथम प्राथमिक तंतु और उससे बन रहा है नया पादप, डन, नो प्रॉब्लम। पर वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन कब हुआ? जब उस प्राथमिक तंतु के खंड हो गए अलग-अलग और हर खंड ने नया पादप बना लिया। यानी कि प्रथम प्राथमिक तंतु की हर कोशिका में ये क्षमता होती है कि वो नए पादप का निर्माण कर सकती है। तो ये हो गया फ्रेगमेंटेशन या विखंडन। सेकंड पॉइंट आप देखिए, सेकेंडरी प्रोटोनीमा।
हिंदी में लिखा है द्वितीयक प्राथमिक तंतु। अभी आपने पढ़ा प्राइमरी प्रोटोनीमा, प्रथम प्राथमिक तंतु। अब आप पढ़ रहे हैं vegetative reproduction by secondary protonema. Secondary protonema को हिंदी में कहते हैं द्वितीयक प्राथमिक तंतु। बीजाणु के अलावा, बीजाणु के अतिरिक्त पादप के किसी भी अन्य भाग, चाहे पत्ती हो, तना हो, मूलाभास हो, उनसे बनने वाली तंतुनुमा संरचना को द्वितीयक प्राथमिक तंतु कहा जाता है। क्लियर? बीजाणु से बनने वाली तंतुनुमा संरचना प्रथम प्राथमिक तंतु, बीजाणु के अलावा, बीजाणु के अतिरिक्त पादप के किसी भी अन्य भाग, जड़, तना, पत्ती के द्वारा बनने वाली संरचना जो कि तंतुनुमा है, उसको हम द्वितीय प्राथमिक तंतु कहते हैं और इनकी किसी भी कोशिका से पादप का निर्माण हो सकता है। ठीक है, क्लियर? और ये ज़्यादातर क्या होता है, फेवरेबल कंडीशंस में होगा, फेवरेबल क्लाइमेटिक कंडीशंस में होगा कि सेकेंडरी प्रोटोनीमा बनता है। ठीक है, अब थर्ड पॉइंट आप देखिए, जैमा। जैमा भी अनफेवरेबल पीरियड में क्या होता है कि टर्मिनल सेल्स जो होते हैं प्रोटोनीमा के, वो एक मल्टीसेलुलर ग्रीन बॉडीज बना लेते हैं जिनको हम जैमे बोलते हैं। ठीक है, तो तंतु की, प्राथमिक तंतु की जो शाखाओं की जो अंतस्थ कोशिका है, अंतस्थ यानी कि टर्मिनल कोशिका है, डिस्टल कोशिका है, उससे छोटी-छोटी कलिका समान संरचना का निर्माण होता है और ये पतली भित्तियुक्त तो ग्रीन कलर के होती हैं और इनके पृथक होने पर इनसे प्रोटोनीमा का निर्माण होता हुआ देखा गया, इसलिए इसको उन्होंने जैमा कहा। प्रतिकूल परिस्थितियां होंगी, पादप किसी प्रकार से क्षतिग्रस्त हो गया, इंजर्ड हो गया, तो जैमा का निर्माण हो सकता है। अब आप देखिए नेक्स्ट पॉइंट लिखा है बल्बिल्स। बल्बिल्स को हम बोलते हैं पत्र प्रकलिकाएं। ठीक है, मूलाभास और प्रोटोनीमा पर क्या होता है कि छोटी-छोटी प्रसुप्त कलिकाएं विकसित होती हैं और ये चिरकालिक हैं, लंबे समय तक रहती हैं और इसलिए इन्हें कई बार ट्यूबर्स का नाम भी दिया गया है। अनुकूल परिस्थितियों में ये नए प्रोटोनीमा बनाती हैं और नए पादप का निर्माण करती हैं। ठीक है, ये जो बल्बिल्स हैं सिमिलर हैं गैमा के तरह और ये, अ, उसमें अनुकूल परिस्थिति में ही आप देखते हैं कि ये प्रसुप्त कलिकाएं विकसित हो रही हैं और इनको हम पत्र प्रकलिकाएं या बल्बिल्स कहते हैं। बल्बिल ग्रो करती है नए प्लांट में जब ये पेरेंट प्लांट से डिटैच होकर आधार पर गिर जाती है, तो इसमें राइजॉइड्स उत्पन्न हो जाते हैं, क्लोरोप्लास्ट उत्पन्न हो जाते हैं और ये नए प्लांट बना लेती है। नेक्स्ट आ रहा है एपोस्पोरी। एपोस्पोरी ये हमने किस में पढ़ा था? एंथोसेरोस में भी ये वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन का एक मेथड है। अपबीजाणुता, अपबीजाणुता। इसमें क्या होता है कि development of the gametophyte, development of the gametophyte from the sporophyte without the formation of spores is known as apospory. Gametophyte का निर्माण स्पोरोफाइट से but without the formation of spores. Gametophyte यानी कि युग्मकोद्भिद से बीजाणु बने बिना ही बीजा बीजा सॉरी युग्मकोद्भिद का बनना किससे? बीजाणुद्भिद से, पर बिना बीजाणु बने ये एपोस्पोरी कहलाता है। अपबीजाणुता यानी कि एब्सेंस किसकी है? बीजाणु की। बीजाणु नहीं बन रहे हैं और बीजाणुद्भिद की कायिक कोशिकाओं से, बीजाणुद्भिद की कायिक कोशिकाओं से ही नए पादप का अगर निर्माण हो रहा है तो ये पादप कैसा होगा? द्विगुणित होगा, क्योंकि बीजाणुद्भिद डिप्लॉइड है, डिप्लॉइड है, द्विगुणित है और उसकी कायिक कोशिकाएं बना रही हैं नया पादप। तो ये बीजाणुद्भिद की कोशिकाएं जो नया पादप बनाती हैं बिना बीजाणु बनाए ही, तो ये कहलाती है एपोस्पोरी। जीवन का जो चक्र है, लाइफ साइकिल, उसमें से ये बीजाणु अवस्था हट गई और बीजाणुद्भिद की कोशिकाओं ने डायरेक्ट ही नए पादप का निर्माण कर लिया, वो हो गया एपोस्पोरी। इसके ये फाइव मेथड्स हैं वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के, कायिक जनन के। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन स्टडी करेंगे। थैंक्स.